Hello everyone, welcome to Techno Ruhez. और ये वीडियो में हम Unboxing करेंगे Coolpad Cool 1। ये जो फोन है ये चाइना के अंदर कूलपैड और लॉयक्यू के कॉपरेशन में लॉन्च हुआ था और वहाँ पे तीन वेरिएंट उन्होंने अभी तक के लॉन्च कर दिए और ये सबसे पहला वेरिएंट था जिसकी हाईलाइटिंग फीचर ये है कि इसके अंदर में जो वो डुअल रियर कैमरास मिलते हैं और फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, साथ में आपको फोर जीबी की रैम भी मिलती है। तो यहाँ पे इंडिया में उन्होंने ये पहला पार्ट जो उसका लॉन्च कर दिया है, जिसकी प्राइसिंग जो रखी है उन्होंने वो फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ की रखी है। और यहाँ पे इस तरीके का आप देखेंगे आपको कुछ इसका बॉक्स मिलता है। ये फोन कोई Review यूनिट नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास इसका जो वो बिल है, इसको मैंने जो वो परचेस किया मेरे कजिन को चाहिए था साकिब को, तो उसने जो मुझे कहा कि तू परचेस कर ले और मुझे जो वो दे दे। तो मैंने सोचा कि आपको लोगों को इसका एक Review दे दूं, अपने हिसाब से एक हैंड्स ऑन दे दूं, तो कैसा ये फोन जो वो चलता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे सामने की तरफ आपको जो वो Cool 1 का लोगो दिया हुआ है इस तरीके से, और पीछे की तरफ अगर आप देखते हो तो यहाँ पे जो इसकी प्राइसिंग मेंशन है फोर्टीन ट्रिपल नाइन है, लेकिन आपको thirteen thousand nine hundred ninety nine में अमेजन पे मिलता है। और यहाँ पे ये जो वो SILVER कलर में दिया हुआ है। तो बॉक्स ओपन कर लिया और यहाँ पे सबसे पहले हमारे हाथ में हमारा जो वो Cool 1 हमारे सामने आ जाता है। और यहाँ पे आप देखेंगे इस तरीके की इसकी हाईलाइटिंग फीचर्स यहाँ पे मेंशन है। एट मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा है, थर्टीन का रियर है, four plus thirty two GB यहाँ पे आपको जो दिया हुआ है, फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी और आपको फिंगरप्रिंट सेंसर है। फोन एक मेटल बॉडी डिजाइन में फोन है, इसका हम थोड़ी देर में आप लोगों को डिटेल पूरा दे रहे थे। इसको फिलहाल के लिए साइड में रख देते तो देखते हैं कि बॉक्स में हमें और क्या कुछ जो वो मिलता है। यहाँ पे आप देखेंगे हमें जो वो स्क्रीन गार्ड मिलता है जो आप इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपको कुछ यूजर मैनुअल्स और वारंटी कार्ड वगैरह मिलती है। आप यहाँ पे आपको चार्जर जो है वो फाइव वोल्ट टू एम्पियर का चार्जर मिलता है जो कि फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता है। और यहाँ पे अगर केबल की बात करते हो तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको टाइप सी यूएसबी केबल मिलता है जो कि काफी अच्छी बात है। उसके बाद और आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको सिम इजेक्टर टूल मिलता है और आपको बॉक्स में कुछ नहीं मिलता है, ईयरफोन्स उसके साथ में जो वो नहीं आते हैं। तो अब हम आते हैं हमारे फोन की तरफ और सबसे पहले तो यहाँ पे आप देखेंगे कुछ प्लास्टिक्स लगी इस तरीके से, इसको यहाँ पे आप जो वो पील ऑफ कर लेते हैं और फ्रंट में भी जो यहाँ पे लगी है इसको भी यहाँ से हम इस तरीके से जो वो निकाल लेते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके का आपको मिलता है। मैं यहाँ पे फोन को पहले जो वो बूट कर देता हूँ और उसके बाद मैं आप लोगों को इसका एक जो वो फिजिकल वो भी देता हूँ। फोन के लेफ्ट साइड में अगर आप देखते हो तो यहाँ पे आपको पावर बटन और वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन मिलता है जो कि एक मेटल डिजाइन में आपको मिलता है। ऊपर की तरफ आपको 3.5 पॉइंट फाइव एम एम ऑडियो जैक मिलता है और साथ में आपको आयर ब्लास्टर मिलता है जिसके लिए आप जब उसको वायरलेस रिमोट के जैसा भी जो वो यूज कर सकते हैं। नीचे की तरफ आपको दो स्पीकर होल मिलते हैं, एक जो वो आपको माइक होल मिलता है, साथ में एक स्पीकर आउटपुट है और बीच में आपको जो वो टाइप सी केबल का चार्जिंग मिलता है। फोन के लेफ्ट साइड में अगर आप देखते हो तो यहाँ पे आपको सिम स्लॉट मिलता है जो कि डुअल सिम सपोर्ट करता है और अनफॉर्चुनेटली आप इसके अंदर माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट नहीं लगा सकते, तो आप सिर्फ जो वो दो सिम कार्ड यूज कर सकते हैं, जो मुझे इस फोन का सबसे बड़ा डाउन पॉइंट जो लगता है। पीछे की तरफ आपको 13 मेगापिक्सल के दो रियर फेसिंग कैमरा मिलते हैं, साथ में आपको डुअल एलईडी फ्लैश मिलते हैं और ऊपर की तरफ आपको सेकेंडरी माइक होल मिलता है और नीचे की तरफ आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है जो आपको इस तरीके की मिरर डिजाइन में उन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है।
और नीचे की तरफ आपको जो वो कूल पैड ल इको इनसाइड का जो वो लोगो मिलता है। फ्रंट में आपको नोटिफिकेशन एलईडी मिलती है, साथ में आपको सेंसर्स मिलते हैं, ईयरपीस मिलता है और आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। और नीचे की तरफ आपको तीन टच कैपेसिटिव बटन्स मिलते हैं जो कि बैकलिट है। तो फाइनली अगर मैं फोन की डिजाइन की बात करूं तो आप लोगों को याद होगा मैंने Xiaomi Redmi Pro का Unboxing किया था, ये बिल्कुल उसी से मिलता है। मेटल बॉडी डिजाइन मिला है आपको, पीछे इस तरीके के कुछ कैमरेज भी उसमें ऐसे ही मिलते हैं, साइड में भी उसकी डिजाइन सेम टू सेम लगती है मुझे। मैंने उससे कंपेयर किया तो मुझे एकदम से सेम लगा है। तो मैं ऐसे ही कहूंगा ये इंडियन वेरिएंट है और मैं ऐसे ही कहूंगा वो चाइनीज वेरिएंट है। तो फोन यहाँ पे मैंने जो वो बूट कर लिया हूँ और यहाँ पे मैं कहूँगा डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। आपको 5.5 इंच फुल एचडी की डिस्प्ले मिलती है और अगर आप व्यूइंग एंगल से यहाँ पे देखते हो तो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा है। और ब्राइटनेस मैंने यहाँ पे फुल नहीं रखा हूँ, थोड़ा सा लो रखा हूँ, उस हिसाब से यहाँ पे मुझे डिस्प्ले की क्लैरिटी जो वो काफी अच्छी लगती है। और यहाँ पे अगर फोन के मैं इंटरफेस की बात करूँ तो आपको इसके अंदर ई का इंटरफेस मिलता है जो कि ल इको ने प्रोवाइड किया है। और ये कूल पैड का फोन है, लेकिन जी हाँ, हम मैंने जैसे कि आपको बताया कि उनके कॉपरेशन में ये उन्होंने बनाया है, तो ई का इसके अंदर जो आपको इंटरफेस मिलता है, क्योंकि इसके अंदर अगर आप मल्टीटास्किंग का बटन दबाते हैं इस तरीके से तो यहाँ पे आप जो सारे क्विक टॉगल को जो वो यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हैं। इस तरीके से ब्राइटनेस वगैरह भी कर सकते हैं और यहाँ से जो मल्टी विंडो जो आप एक्टिवेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम फोन की सेटिंग्स में जाते हैं, इस तरीके से आप लोगों को बता रहे थे कि इसमें कौन सा वर्जन हमें मिलता है, तो यहाँ पे आप देखेंगे हमें जो वो यहाँ पे एंड्रॉइड 6.0.1 का जो वो वर्जन देखने को मिलता है। तो इस तरीके से आप लोगों को, मुझे पता नहीं कि एंड्रॉइड नोगट इसके अंदर कभी आएगा, लेकिन जो भी है आपको इस तरीके का कुछ वर्जन मिलता है। तो अगर स्टोरेज की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे थर्टी टू जीबी के अंदर से लगभग से twenty two point three eight GB जो वो फ्री मिलता है। तो मेरे हिसाब से आपको इतने में ही अपनी जो मोबाइल की कैपेसिटी को यूज करना पड़ेगा। अगर रैम की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको two point two GB free मिलता है फर्स्ट बूट में, जो कि फोर जीबी की रैम है। मेरे हिसाब से थोड़ा ज्यादा हो सकता था, लेकिन फिर भी जो भी है फोर जीबी की रैम जो है वो बहुत ही ज्यादा हो जाता है। और यहाँ पे अगर सेटिंग्स में आप देखेंगे तो कुछ आपको एडिशनल सेटिंग्स भी मिल जाती है। इस तरीके से आप देखेंगे पर्सनलाइज के सेक्शन में आप जाके अपने थीम्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। कंट्रोल सेंटर मिलता है आपको। डिस्प्ले की सेटिंग्स में आप जो वो डबल टैप टू वेक का फीचर है। फिंगरप्रिंट सेंसर भी इसका काफी रिस्पॉन्सिव है। अगर आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि मैंने स्क्रीन लॉक को लॉक कर दिया, इस तरीके से मैं अपने फिंगर को यहाँ पे रखता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे बहुत जल्दी जो वो ओपन कर लेता है। फिर से एक बार हम ट्राई कर लेते हैं, इस तरीके से फिंगर रखे तो काफी अच्छे से चलता है। तो फिंगरप्रिंट सेंसर का बहुत ही अच्छा चलता है, जैसे कि दूसरे फोन पर भी देखने को मिलता है। यहाँ पे सिस्टम अपडेट भी देख रहे हैं, मुझे एक अपडेट भी अभी तक आ गया है, लेकिन अभी तक मैंने अपडेट नहीं किया हूँ। और यहाँ पे बैटरी में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन मिलता है जो कि बैटरी टेम्परेचर आपको यहाँ पे दिखाते देखा आपकी बैटरी कितनी चल रही है। फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी तो मेरे हिसाब से काफी सफिशिएंट है। मैं यहाँ पे आप लोगों को इस फोन का फुल स्पेसिफिकेशन ओवरव्यू जो भी दे देता हूँ। यहाँ पे ये फोन में हमें जो 5.5 इंच की फुल एचडी की डिस्प्ले मिलती है जो कि काफी ब्राइट है। साथ में आपको स्नैपड्रैगन का 652 का ऑक्टा कोर का प्रोसेसर मिलता है जो कि 1.8 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है। आपको फोर जीबी की रैम मिलती है, थर्टी टू जीबी की आपको स्टोरेज मिलती है। सैडली आप जो है वो माइक्रो एसडी कार्ड लगा के एक्सपांड जो वो नहीं कर सकते। यहाँ पे आपको 4000 mAh की बैटरी मिलती है और आपको डुअल सिम 4G VoLTE जो वो सपोर्ट करता है। अगर ब्लोटवेयर्स की बात करते हो तो यहाँ पे आप देखेंगे हमें जो वो कुछ ज्यादा ब्लोटवेयर्स नहीं मिलते। ये जो आप एप्लीकेशन अगर आप नीचे देख सकते हैं अमेजन के नीचे से, ये सारे मैंने खुद इंस्टॉल किए हैं। उसके ऊपर आप देखेंगे तो ये सारे एप्लीकेशन आपको मिलते हैं जो मेरे हिसाब से एकदम से आपको ब्लोटवेयर नहीं मिलते हैं। और फोन मैनेजर करके आपको एक ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे जैसे कि हमें शाओमी के फोन में मिलता है, इस तरीके से आप यहाँ पे एडिशनल चीजें आके जो वो कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को इस फोन के कुछ कैमरा सैंपल्स देता हूँ, आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लीजिए कि आपको कैसे जो वो लगता है।
I'm thinking about old times, I've waited so long for this to be over.
तो फाइनली दोस्तों अगर इस फोन के मैं Pros and Cons की बात करूं तो सबसे पहले अगर मैं Pros की बात करूं तो आपको एक अच्छी जो बिल्ड क्वालिटी वो काफ़ी अच्छी है, आपको एक मेटल बॉडी डिजाइन मिलता है और मैं कहूंगा काफ़ी प्रीमियम फील होता है। साथ में आपको डुअल रियर कैमरास मिलता है, दोनों भी कैमरा आपको जो थर्टीन मेगापिक्सल के मिलते हैं। आपको फोर जीबी की रैम मिलती है और आपको फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, जो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छी बात है। अगर कॉन्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको डुअल सिम मिलता तो है, लेकिन आपको माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट नहीं मिलता है और आपको सिर्फ थर्टी टू जीबी की स्टोरेज मिलती है। अगर ये फोन में आपको सिक्सटी फोर जीबी की स्टोरेज मिलती है तो मेरे हिसाब से one of the best phone होता है इस प्राइस में, क्योंकि स्नैपड्रैगन 652 का प्रोसेसर है, तो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छी बात होती थी। तो यहाँ पे आ, मैं कहूँगा कुछ इस तरीके का ये फोन आप लोगों को मिल जाता है। मैंने आप लोगों को अपने हिसाब से अपना एक ओपिनियन दे दिया हूँ, आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको ये फोन कैसा लगता है। अगर आपको पसंद आता है तो आपको वीडियो के अपने डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हूँ, अमेजॉन के ऊपर आप इसको जाके खरीद सकते हैं। फोर्टीन थाउजेंड रुपीज में आप लोगों को जो वो मिलता है। तो बस दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आता है तो आप जरूर से इस वीडियो को लाइक करिए। मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके से Unboxing रिव्यूज फ्यूचर में जो वो लाता रहूंगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। Till then have a great day and always keep smiling.